जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों मैं हूं कृष्ण और हम लोग इस वीडियो में फिर से बात करने वाले हैं रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। दोस्तों इस वीडियो सीरीज का ये इक्कीसवां नंबर का पार्ट है। अगर आप मेरे पूरे बीस पार्ट नहीं देखे हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाके आप उन सभी वीडियो को आसानी से वॉच कर सकते हो। अभी तक मेरे चैनल से नहीं जुड़े हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आता है उसे भी ऑन कर ले, ताकि दोस्तों मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये वीडियो। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है आपके लिए, तो बिना स्किप किए हो अंत तक इसे ज़रूर देखिए। तो दोस्तों इसमें का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित अम्लों में से किसको बेकिंग पाउडर बनाने में के निर्माण में उपयोग किया जाता है? तो बेकिंग पाउडर के निर्माण में जो उपयोग किया जाता है दोस्तों वो टार्टरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। लेकिन दोस्तों बहुत सारे बुक में आपको ऑक्जेलिक अम्ल भी मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो इसका क्या हो जाएगा, टार्टरिक अम्ल जो है मेन आंसर होगा। बहुत सारे बुक में आपको ऑक्जेलिक अम्ल भी देखने को मिल सकता है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है सुमेलित कीजिए। तो इसमें एक दिया है सूची उत्पाद का और दूसरा दिया है उसके स्रोत का, जो है सूची दूसरा। तो दोस्तों फॉर्मिक अम्ल है, साइट्रिक अम्ल है और टार्टरिक अम्ल है। तो दोस्तों फॉर्मिक अम्ल किससे मिलता है? तो चींटी जो होता है उसके अंदर क्या होता है, फॉर्मिक अम्ल होता है। उसके काटने की वजह से हमें जलन होती है, वो फॉर्मिक अम्ल जो है हमारे शरीर में चला जाता है काटने के पश्चात। उसके बाद हमारा क्या होता है, उस जगह पर जलन होती है, वो होती है फॉर्मिक अम्ल की वजह से। अब दूसरा है सिट्रिक अम्ल, और सिट्रिक अम्ल जो होता है दोस्तों वो होता है नींबू में पाया जाता है। तो इसका क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन में रहेगा। ठीक है, पहला नंबर में। और उसी तरह टार्टरिक अम्ल, टार्टरिक अम्ल किसमें मिलता है, इमली में पाया जाता है। तो इस तरह क्रम क्या बन रहा है, तीन का, उसके बाद आपका एक, उसके बाद दो, तो तीन एक दो किसमें दिखाई दे रहा है, बी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न भी वैसी है, सुमेलित कीजिए। इसमें सूची वन दिया है अम्ल का, दूसरा दिया है उसका स्रोत का। तो पहला देख लेते हैं लैक्टिक अम्ल, टार्टरिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल और सिट्रिक अम्ल। तो लैक्टिक अम्ल किसमें पाया जाता है दोस्तों, लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणुओं के कारण क्या होता है, दही बनता है। तो वो किसमें रहेगा आपका, खट्टा दही। तो क्या हो जाएगा इसका चौथा में आ जाएगा। उसी तरह हमने ऊपर में पढ़ा टार्टरिक अम्ल, टार्टरिक अम्ल किसमें पाया जाता है, इमली में पाया जाता है। उसी तरह ऑक्जेलिक अम्ल, तो ऑक्जेलिक अम्ल जो इसमें होता है दोस्तों वो किसमें होता है, वो होता है आपका जो है टमाटर में होता है। ठीक है दोस्तों, तो वो क्या हो जाता है, ऑक्जेलिक अम्ल किसमें रहता है, टमाटर में। और साइट्रिक अम्ल किसमें होता है दोस्तों, नारंगी में होता है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह क्या हो जाएगा आपका जो सही आंसर होगा चार एक तीन दो। ठीक है दोस्तों, तो चार एक तीन दो किसमें दिखाई दे रहा है आपका, बी ऑप्शन, डी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन जो है पूरी तरह से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो ये क्या बोल रहा है दोस्तों, इसमें सुमेलित नहीं है। इसमें दिया है एस्कॉर्बिक अम्ल नींबू, दूसरा बोल रहा है कि माल्टोस माल्ट, तीसरा है एसिटिक अम्ल दही, और चौथा बोल रहा है फॉर्मिक अम्ल लाल चींटी। तो इसमें जो सही सुमेलित नहीं है वो है दोस्तों एसिटिक अम्ल दही। तो दरअसल में क्या होता है, आपका लैक्टिक अम्ल पाया जाता है दही में। लैक्टोबैसिलस के नाम से क्या होता है, छोटे छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, दूध का दही में परिवर्तित हो जाता है। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पास एसिटिक अम्ल जो दही लिखा है वो क्या है, पूरी तरह से गलत है, और यही ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नाखून पॉलिश परिमार्जन, जिसे रिमूवर के नाम से भी जाना जाता है, में क्या होता है? तो दोस्तों जो इसे जनरली तौर पर जो यूज़ करती हैं लड़कियां नेल रिमूवर को, नेल पॉलिश को रिमूव करने के लिए, जिसे थिनर के नाम से जाना जाता है, आप उसके बारे में जानते ही होंगे। तो वो थिनर में मिला क्या रहता है, वो थिनर वास्तव में होता क्या है? तो दोस्तों वो जो होता है एसीटोन होता है, ठीक है, जिसकी वजह से जो नेल रहता है नाखून, उसमें जब हम कोई कलर करते हैं, नेल पॉलिश को लगाते हैं या नेल पेंट लगाते हैं, उसको आसानी से रिमूव किया जाता है बहुत ही कम समय में, बिना दर्द के आसानी से उसको रिमूव कर दिया जाता है। तो वो उसमें क्या होता है, एसीटोन होता है। तो दोस्तों इस तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखते रहिए और आपके लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है दोस्तों। एक एप्लीकेशन है एनालाइज़र ऐप, जिसको मैंने यूज़ किया है, तो उसके बारे में कुछ आपको बता देता हूँ। इस एनालाइज़र ऐप को डाउनलोड करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाके आप आसानी से उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों ये ऐप बहुत ही कमाल का है और इस ऐप का यूज़ मैं लगातार कर रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पास उपलब्ध होने वाली जो टेस्ट सीरीज़ है, उस टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से मैंने बहुत सारे क्वेश्चन को कवर किया। और दोस्तों यहाँ पास जैसे ही आप टेस्ट सीरीज़ पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पास बहुत सारे टेस्ट सीरीज़ आपको आसानी से मिल जाएगा। अगर दोस्तों आप अगर आप एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ पास जो है आपको ये पेपर उपलब्ध हो जाएगा। अगर प्रयोगशाला की तैयारी कर रहे हो तो दोस्तों यहाँ पास भी, और सब इंस्पेक्टर, सी एम ओ, सी जी पी एस सी, दोस्तों सी जी पी एस सी का जो है अभी एग्जाम हुआ है उसमें से बत्तीस से ज़्यादा क्वेश्चन इसी टेस्ट सीरीज़ से पूछा गया है। तो दोस्तों अभी जो वर्तमान में अभी आप तैयारी कर रहे हो लैब टेक्नीशियन की, तो अगर उसमें क्लिक करते हो दोस्तों तो यहाँ पास आपको जो है प्रयोगशाला के पांच जो है पेपर आपको मिल जाएगा, जिसमें अगर मैं बात करूं दोस्तों इसमें साढ़े चार हज़ार ऑप्शनल क्वेश्चन जो पूरा डिस्क्रिप्शन के साथ आपको इसमें मिल जाएगा। और दोस्तों इसको परचेस करने के लिए बहुत ही कम कीमत है, मात्र आप तीन सौ आठ रुपये में आप इसको खरीद सकते हो और पूरा परचेस करके इतना सारा क्वेश्चन आपको आसानी से मिल जाएगा। और दोस्तों आप सोच सकते हो इतना सारा क्वेश्चन चार हज़ार साढ़े चार हज़ार क्वेश्चन आपको मिलेगा, उसमें से आपका क्वेश्चन जो है फंसेगा ही फंसेगा, क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारा है। अगर आप इसी का अगर आप फ्री वर्जन में आप चाहते हो दोस्तों फ्री कुछ क्वेश्चन पेपर इसका सेम इसी तरह का, तो आप यहाँ पास फ्री पेपर पर क्लिक करके आप उस क्वेश्चन सीरीज़ को इस तरह से आप देख सकते हो। और क्योंकि दोस्तों इसमें जो मिलने वाला टेस्ट सीरीज़ है वो एकदम जो है पूरी तरह से उसका आंसर डिटेल तरीके से आपको समझाया गया है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप इसका यूज़ करोगे, क्योंकि इसका यूज़ मैंने किया है और मैंने इसका लाभ भी उठाया है। तो आप मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको ज़रूर परचेस करोगे। और दोस्तों दोस्तों अगर आप एनटीपीसी की तैयारी करते हो तो एनटीपीसी पर जाके आप उस जो है उसका भी पेपर आप आसानी से देख सकते हो। और दोस्तों इसकी जो कीमत है बहुत कम है, मात्र निन्यानवे रुपये में आप इसको पांच पेपर सेट आप आसानी से खरीद सकते हो। और दोस्तों इसका ये कैसा है आपको ये देखने के लिए यहाँ पर जो फ्री पेपर पर भी क्लिक करके आप चेक कर सकते हो। जैसे यहाँ पर क्या हुआ, ये पूरी तरह से जो है सीबीटी मतलब Computer बेसिक टेस्ट जो है दोस्तों उसी के आधार पर आप ये एग्ज़ाम दिला सकते हो। जैसे यहाँ पर डेढ़ घंटा है, टोटल क्वेश्चन है सौ और जो है इसमें पॉजिटिव मार्क है वन और निगेटिव मार्क है पॉइंट थ्री थ्री। तो यहाँ पर जैसे आप Computer में दिलाते हो रेलवे का एग्जाम सेम वैसे ही आप यहाँ पर दिला सकते हो। तो यहाँ पर क्या हुआ, जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका जो है क्वेश्चन जो है इसमें स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर मेरा नेट स्लो है इसलिए थोड़ा खुलने में समय ले रहा है।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको ज़रूर परचेस करोगे और इसमें से फ़ायदा ज़रूर उठा पाओगे, क्योंकि दोस्तों आज के ज़माने में कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और देखिए क्वेश्चन यहाँ पास आ चुका है, नीचे दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द अक्षर संख्या को चुनिए। तो इसमें तो बोल रहा है, तो हम क्या करना है, यहाँ पर जो अनुपात मतलब जो आप रीजनिंग पढ़े हो तो यहाँ पास से आप समझ सकते हो कि यहाँ पास जो है क्वेश्चन कैसे पूछा गया है। तो ये तेरह अनुपात एक सौ चार है और समानुपात ग्यारह अनुपात यहाँ पास क्या आएगा। तो यहाँ पास आप सॉल्व करके यहाँ पास क्वेश्चन में क्लिक कीजिए, है ना दोस्तों। तो ये क्वेश्चन जो आएगा उसके बाद आप नेक्स्ट करते जाइए। आप जैसे यहाँ पर कर तो करते जाओगे तो अगर जिन क्वेश्चन का आंसर आपने दे दिया है वो नीचे आपको ग्रीन कलर में दिखाई देगा और जिसका क्वेश्चन अभी डिस्प्ले हो रहा है वो येलो कलर का दिखाई देगा और जो अभी क्वेश्चन आपने नहीं दिखाई दिया है, जिसका आंसर आपने नहीं दिया है तो वो सेम वैसे ही खाली दी रहेगा। और ऊपर में दोस्तों आपको टाइमर चल रहा है जो लगभग क्या है डेढ़ घंटे का है, तो एक एक घंटा और उनतीस मिनट आपके पास अभी समय है। तो यहाँ पास क्वेश्चन जो है कुल सौ क्वेश्चन है, तो यहाँ पास आप खसका के जो भी क्वेश्चन देखना चाहें देख सकते हो। जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा तो आप यहाँ पास सबमिट पर क्लिक करके आप उसको सॉल्व कर सकते हो। तो नेक्स्ट छठवां क्वेश्चन इसमें बोला है कि नाभिक में प्रोटॉन की संख्या एवं न्यूट्रॉनों की संख्या के योग को कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है दोस्तों, मैंने अपना इस टेस्ट जो पढ़ाया है उसमें क्या बताया है, वो होता है उसका द्रव्यमान संख्या होता है। तो अगर मेरा जो है वीडियो लगातार देख रहे हो तो आपको ज़रूर पता होगा। तो क्या हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसी तरह आप टेस्ट सीरीज देख सकते हो और समझ सकते हो दोस्तों कि आपकी तैयारी कितनी हुई है और आप जो है एग्ज़ाम दिलाने के लिए कितने प्रिपेयर हो। तो यहाँ पर से आप सबमिट कर दीजिए यस करके, और आपने कितना सही क्वेश्चन दिया कितना गलत दिया तो यहाँ पास देख सकते हो जी, यहाँ पास राइट आंसर रॉन्ग आंसर ये सब यहाँ पास आपको दिखाई देगा, तुरंत रिजल्ट आपके सामने रहेगा। अगर आप व्यू सॉल्यूशन में क्लिक करोगे तो यहाँ पास आपको पूरा डिटेल देखने को मिल जाएगा। तो जैसे मैंने छठवां क्वेश्चन में क्लिक किया था तो द्रव्यमान संख्या के लिए, तो देखिए यहाँ पास नाभिक में प्रोटॉन की संख्या न्यूट्रॉनों की संख्या का योग है ना, तो इसके बारे में क्या होता है, द्रव्यमान संख्या मैंने बताया था, उसका डिटेल आपको देखने को सॉल्यूशन पूरी तरह से देखने को मिल जाएगा। नाभिक में प्रोटॉन की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या के योग को द्रव्यमान संख्या कहा जाता है। किसी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को ही उसका परमाणु क्रमांक कहा जाता है। तो हम लोग क्या करते थे, इलेक्ट्रॉन की संख्या को ही उसका परमाणु क्रमांक समझते थे, लेकिन ऐसा नहीं है, उसमें प्रोटॉन की संख्या को ही उसका परमाणु क्रमांक कहा जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होता है, कम ज़्यादा होते रहता है। अगर हम लोग बात करते हैं कार्बन की, तो कार्बन की जो छः होता है परमाणु क्रमांक, तो छः क्यों इसलिए होता है क्योंकि उसके नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या छः होता है, इसलिए उसका परमाणु क्रमांक क्या होता है, छः होता है। अगर हम लोग छः है उसमें से हम लोग क्या कर देते हैं, एक इलेक्ट्रॉन निकाल देते हैं, तो क्या हो जाएगा, उसमें प्रोटॉनों की संख्या बढ़ जाएगा, मतलब उस पर जो चार्ज आ जाएगा वो कौन सा चार्ज आ जाएगा, प्लस चार्ज। अगर हम लोग उसमें इलेक्ट्रॉन बढ़ा देते हैं तो उस पर चार्ज आ जाएगा माइनस चार्ज। तो इस तरह क्या होता है, पूरा डिटेल आपको इसमें से पूरी तरह से मिल जाएगा। जैसे क्या है, ऑस्कर पुरस्कार किसकी सर्वोत्तम से संबंधित है, है ना, सर्वोत्तमता से संबंधित है। ऑस्कर का जो अवार्ड है वो फिल्म से संबंधित है। और इसमें नीचे आपको फिर से डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। देखो ऑस्कर पुरस्कार जो है फिल्म क्षेत्र का सर्वोत्तम पुरस्कार है। ऑस्कर पुरस्कार अमेरिका द्वारा दिया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत 1929 ईस्वी में किया गया था। ठीक है दोस्तों, तो इतनी जानकारी आपको पूरी डिटेल डिस्क्रिप्शन के साथ इसमें मिल रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस आ, जो टेस्ट सीरीज़ है आप उसे परचेस करोगे और इसका लाभ ज़रूर उठाओगे। तो चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग जो देख रहे थे उसको देखते हैं। तो दोस्तों चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, प्रयोगशाला में संशोधित और संश्लेषित किया गया प्रथम कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो प्रथम जो है कार्बनिक यौगिक जो बनाया गया है दोस्तों वो है यूरिया। जो जनरली तौर पर खेतों में जो डाला जाता है यूरिया, वही यूरिया को क्या किया गया है, प्रयोगशाला में प्रथम बार उसको संश्लेषित करके बनाया गया है। मतलब तत्वों को मिला करके, यौगिकों को मिला करके यूरिया का निर्माण किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किसमें द्रव्यमान की दृष्टि से अधिकतम प्रतिशत जो है नाइट्रोजन का पाया जाता है? तो कौन सा चीज़ है जिसमें जो है आपके अगर वजन के हिसाब से अगर बात करें तो नाइट्रोजन जो है सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तो आप सबसे ज़्यादा पाया जाता है दोस्तों अमोनियम कार्बोनेट में क्या होता है, सबसे ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है, इसलिए क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये है यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो यूरिया जो होता है दोस्तों उसमें उसकी प्रतिशत मात्रा जो होती है 46% क्या होता है उसमें यूरिया होता है, बाकी जो है उसमें हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन होता है। तो क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब दोस्तों यूरिया यूरिया बोल रहा हूँ तो यूरिया का रासायनिक सूत्र क्या होता है? अगला क्वेश्चन है यूरिया का रासायनिक सूत्र क्या है? तो यूरिया का जो रासायनिक सूत्र है वो क्या है, N H two twice C O. ठीक है, आप तो क्या हो जाएगा इसका डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। इसको इस तरह से भी लिखते हैं दोस्तों, इसको आपका लिख देते हैं एन एच टू, उसके बाद ये कनेक्ट हो जाएगा सी ओ से, उसके बाद इधर लिख दिया जाता है एन एच टू। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह क्या होता है ये यूरिया का सूत्र है, N H two twice C O के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये एस एस सी 2016 में भी पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, भोपाल गैस त्रासदी के लिए उत्तरदायी प्रमुख जो है प्रदूषक कौन सा था? तो मिसाइल मिथाइल आइसोसाइनाइड है जो उस समय प्रदूषक के लिए उत्तरदायी था। इसके बारे में आपको पता ही होगा, आप इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें आप जानते ही होंगे। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है मिथाइल आइसोसाइनाइड से संबंधित। तो ये मिथाइल आइसोसाइनाइड जो गैस है जिसके कारण दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में, कौन सा सन में दोस्तों, दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल में आपदा हुई थी, उसमें यूनियन कार्बाइड जो है दोस्तों फैक्ट्री में किसके उत्पादन के लिए प्रयोग किया जाता था? तो वहाँ पर जो यूनियन कार्बाइड जो यूज़ किया जाता था मिथाइल आइसोसाइनाइड के साथ, तो उसमें जो बनता था प्रोडक्ट वो किस चीज़ के लिए बनता था, पीड़कनाशी के रूप में बनता था। यहाँ पर क्वेश्चन ये भी बन सकता है, सन को आप याद रखिए उन्नीस सौ चौरासी, ठीक है। और क्या बनता था, पीड़ानाशी, और यूनियन कार्बाइड वो फैक्ट्री था और उसकी का प्रयोग किया गया था उसमें मिथाइल आइसोसाइनाइड का, जो है क्या बहुत ही जहरीला है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से पदार्थों में से कौन सा प्रकृति में सर्वाधिक प्रचुर में पाया जाता है? तो सर्वाधिक प्रचुरता से जो वा, वातावरण में जो पाया जाता है दोस्तों वो क्या है आपका सेल्यूलोज है। ठीक है दोस्तों, तो क्या हो जाएगा इसका बी ऑप्शन जो है पूरी तरह से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी सबसे मीठी शर्करा है? तो निम्नलिखित में से सबसे मीठी शर्करा जो है वो क्या है, फ्रक्टोज है। तो क्या हो जाएगा इसका जो है डी ऑप्शन जो है पूरी तरह से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व शुद्ध शर्करा में विद्यमान नहीं होता? तो इसमें प्रश्न बोल रहा है कौन सा विद्यमान नहीं होता है। ठीक है, मतलब दोस्तों अगर हम लोग शुद्ध शर्करा मतलब एक ग्लूकोज का फार्मूला लिख देता हूँ C six H twelve O six. ठीक है, मैं लिख दिया फार्मूला। तो इसमें कौन सा चीज़ विद्यमान नहीं है? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन है क्या इस फार्मूला में? तो नाइट्रोजन नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन। यहाँ पास हाइड्रोजन ये दिखाई दे रहा है, ऑक्सीजन ये दिखाई दे रहा है और कार्बन ये सामने दिखाई दे रहा है। तो मतलब हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन तो उपस्थित है, लेकिन नाइट्रोजन उपस्थित है क्या? नहीं है। तो क्या हो जाएगा इसका ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है C twelve H twenty two O eleven के रूप में जो जाना जाता है वो क्या है? तो दोस्तों ये भी क्या है, एक प्रकार से सुक्रोज के अंतर्गत आने वाला ही चीज़ है। तो ये क्या है, एक प्रकार की चीनी जो शुगर होता है जो हम लोग यूज़ करते हैं शक्कर, वही क्या क्या है, ये फार्मूला है। तो क्या हो जाएगा इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, टेबल दानेदार चीनी सामान्यतः खाली स्थान के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों टेबल जो दानेदार चीनी होता है वो क्या होता है, जनरली तौर पर जो यूज़ किया जाता है इसमें, तो वो होता है दोस्तों सुक्रोज ही होता है। ठीक है, ये ग्लूकोज नहीं होता, क्योंकि क्या होता है ये जो टेबल दानेदार चीनी की बात करूँ मतलब ये इसकी बात करूँ तो वो क्या होता है, एक प्रकार से सुक्रोज होता है। ग्लूकोज का फार्मूला अलग होता है, उसका होता है C six H twelve O six. तो आपको इसके बारे में पता ही होगा। तो क्या हो जाएगा, सुक्रोज का ये ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कार्बनिक से संबंधित है, एरोमेटिक यौगिकों का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो दोस्तों एरोमेटिक यौगिकों का जन्मदाता जो है कोई वैज्ञानिक नहीं है, बल्कि एक क्या है, एक यौगिक ही है। और वो यौगिक कौन सा है दोस्तों, वो है बेंजीन। बेंजीन एरोमेटिक अगर तत्वों को, अगर कार्बनिक तत्वों को दो भागों में बांटा गया है, है ना, वो कौन सा, पहला आपका एरोमेटिक है और दूसरा है एलिफेटिक। तो एरोमेटिक क्या होता है, जिसके तत्व जो यौगिक होता है वो चक्रीय क्रम में रहता है, तो वही क्या होता है उसको एरोमेटिक कहा जाता है। और एलिफेटिक में क्या होता है, फार्मूला क्या होता है, इधर उधर चैन की तरह इधर उधर लंबा फैला हुआ रहता है। तो ये क्या होता है, ये बेंजीन का आपको ये दिखाई दे रहा है, ये क्या है, बेंजीन है, जिसमें क्या होता है, इसका अगर फार्मूला की बात करें तो सी सिक्स एच सिक्स क्या होता है, इसका मेन फार्मूला होता है। यहाँ पर सभी तरह आपको छः कार्बन आपको दिखाई देगा, दे रहा होगा, सी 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 सी, और साइड में क्या है एच भी है, जो क्या है पूरी तरह से दिखाई नहीं दे रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह क्या है वो बेंजीन का फार्मूला है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है सी सिक्स एच सिक्स क्या है, तो वो क्या है दोस्तों, एक बेंजीन है।
ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। बेंजीन के एक मोल को संतृप्त करने के लिए हाइड्रोजन जो ग्राम के मोल की कितनी संख्या आवश्यक है? तो हम लोग बात करते हैं अगर बेंजीन के एक मोल को संतृप्त करने के लिए हाइड्रोजन की कितने उसकी ज़रूरत पड़ेगी मोल की, तो दोस्तों उसके लिए हमें तीन मोल की आवश्यकता होगी। ठीक है दोस्तों, तो क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, गैमेक्सेन का रासायनिक नाम क्या है? तो गैमेक्सेन अगर आप पहली बार सुन रहे हो तो मैं बता दूं दोस्तों, आप इसको बहुत ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एसएससी 2015 में भी पूछा जा चुका है। तो बेंजीन हेक्साक्लोराइड को क्या कहा जाता है? गैमेक्सिन के नाम से जाना जाता है। तो, तो इसमें क्या बना है? बेंजीन। अब बेंजीन को मैं फार्मूला के रूप में इस तरह से ये बना देता हूँ, ये बन गया हमारा बेंजीन। अब इसमें बोल रहा है हेक्साक्लोराइड, मतलब इसमें क्या हो जाएगा, छः जो है क्लोरीन जो है इसमें मिल जाएगा। तो यहाँ पास सी एल जोड़ दोगे, यहाँ पास सी एल आ जाएगा, यहाँ पास सी एल आ जाएगा, यहाँ पास सी एल आ जाएगा और यहाँ पास सी एल आ जाएगा और यहाँ पास सी एल आ जाएगा और बीच में जो गोला दिखाई दे रहा है वो हट जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो क्या बन जाएगा, ये बन गया पूरा आपका बेंजीन हेक्साक्लोराइड। मतलब अगर हम लोग इसको फार्मूला की बात करें तो इसमें आ जाएगा आपका C six H six C L six, ये क्या है, बेंजीन हेक्साक्लोराइड। ठीक है दोस्तों, तो समझ आ गया होगा, ये क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन जो है गैमेक्सेन के नाम से किसे जाना जाता है, बेंजीन हेक्साक्लोराइड को जाना जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक यौगिक तांबे को, तांबे की मौजूदगी में गर्म करने पर हरे नीले रंग की ज्वाला उत्पन्न करती है? तो हरे रंग की और नीले रंग की ये दोनों मिलकर के जो ज्वाला उत्पन्न करती है वो क्लोरोबेंजीन की उपस्थिति में करता है, और कौन करता है, तांबे की उपस्थिति में क्लोरोबेंजीन करता है। तो क्या हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन कार्बोक्सिलिक अम्ल के नाम से जाना जाता है? तो कार्बोक्सिलिक अम्ल के जो नाम से जाना जाता है वो है oxalic acid. Oxalic acid C O O H की श्रेणी में आता है इस तरह से, तो आप इसे याद रखिए। और इसके साथ अन्य तत्वों जैसे हाइड्रोजन है, कार्बन को जोड़ करके अन्य जो है क्रियात्मक समूह के रूप में इसे जाना जाता है। कार्बोक्सिलिक अम्ल ऑक्सैलिक एसिड का ही एक रूप में आता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किसके निर्माण में फिनॉल का उपयोग किया जाता है? तो फिनॉल का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? बैकेलाइट के निर्माण में किया जाता है। और बैकेलाइट क्या है? एक प्रकार का पॉलीमर है, एक प्रकार का क्या है? बहुलक है जो। और ये बैकेलाइट को निर्माण करने में किसकी ज़रूरत पड़ती है? फिनॉल के साथ अगर आप फॉर्मेल्डिहाइड को मिलाओगे तो आपका बैकेलाइट बनता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है और ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, आप इसे याद रख लीजिए। फिनॉल और फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड को मिला करके ही बैकेलाइट का निर्माण होता है। तो ये क्या हो जाएगा, और बैकेलाइट क्या है? एक प्रकार से बहुलक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं और उससे संबंधित और कुछ मैं बता देता हूँ। तो बैकेलाइट फिनॉल सॉरी, बैकेलाइट फिनॉल तथा अन्य किसका बहुलक है? तो मतलब जो बैकेलाइट है वो फिनॉल के साथ साथ अन्य किसका सह बहुलक है? तो वो है दोस्तों फॉर्मेल्डिहाइड की। तो अगर हम लोग फिनॉल की बात करें तो फिनॉल की फार्मूला क्या होता है? ये बेंजीन बन गया, इस बेंजीन के ऊपर आप एक जगह ओ एच जोड़ दोगे तो क्या बन जाएगा? आपका फिनॉल बन जाएगा। अब उसके बाद फॉर्मेल्डिहाइड, फॉर्मेल्डिहाइड का फार्मूला क्या है? एच सी एच ओ। तो यहाँ पर सी एच ओ क्या है? एल्डिहाइड है। अगर हम लोग एक हाइड्रोजन जोड़ देते हैं तो वो फॉर्मेल्डिहाइड बन जाएगा। तो इन दोनों के जो योग से लगातार चैन की तरह बन जाता है, है तो, तो ये क्या बन जाता है? वो एक प्रकार से बैकेलाइट बनता है। और बैकेलाइट में क्या होता है? जल के अणु जो है पूरी तरह से बाहर निकल जाता है। तो आप इसे याद रखिए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, डी डी टी का पूरा नाम क्या है? तो डी डी टी का पूरा जो नाम है वो क्या है दोस्तों? डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोमीथेन। तो आप इसको याद रखिए, ये क्वेश्चन आ सकता है और दोस्तों आपसे ये ज़रूर बनना चाहिए। तो ये क्या हो जाएगा आपका? डाइक्लोरो डाइफिनाइल डाइक्लोरो जो है मीथेन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो अगला जो है पॉइंट जो क्वेश्चन है दोस्तों वो हम लोग अगला वीडियो में देखेंगे। तो इस तरह ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे रखा है एप्लीकेशन एनालाइजर ऐप का, वहाँ पर जाके उस ऐप का ज़रूर यूज़ कीजिए और जो टेस्ट सीरीज़ है उसको ज़रूर परचेस कीजिए, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन बहुत सारे फंसेंगे और आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, all the best, जय हिंद।